नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल द क्रिप्टो बिज पर। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, पिछले दो तीन दिनों से लगातार मार्केट क्रैश होते चला जा रहा था, लेकिन अभी कल से थोड़ा सा मार्केट में स्टेबिलिटी आ गई है और जो अलग अलग क्रिप्टो के प्राइस हैं वो स्टेबल हो चुके हैं या तो ऊपर की तरफ जा रहे हैं। और क्योंकि बिटकॉइन में ग्रोथ है तो ऑब्वियस है कि सारे जो टोकन्स हैं उनमें आपको ग्रोथ देखने के लिए मिलेगा मैक्सिमम। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि बिटकॉइन के प्राइस में क्या चेंज आया। तो सबसे पहले बिटकॉइन जो है 3.14% का चेंज है लास्ट 24 आवर्स में, यानी कि बिटकॉइन ऑलमोस्ट 62 से 65,000 डॉलर तक आ चुका है। तो जिसकी वजह से मार्केट में आपको थोड़ी सी ग्रीनरी दिखेगी। बाकी के जो क्रिप्टो टोकन्स हैं वो भी बिटकॉइन को फॉलो कर रहे हैं। ethereum जो है वो 3153 पे करेंटली ट्रेड कर ऑलमोस्ट 6.4% का प्राइस ग्रोथ है पिछले 24 आवर्स में। बीएनबी ने भी अच्छा खासा ग्रोथ किया है जो करंटली 568 पर है 4.15% के ग्रोथ के साथ। सोलाना में ऑलमोस्ट 110% का ग्रोथ है, 149 यानी कि 150 डॉलर को सोलाना ने वापस से टच किया है। और XRP 0.5 डॉलर को टच करने जा रहा है 5.83% के ग्रोथ के साथ में। देखिए एक्चुअली प्रॉब्लम हुआ क्या है, मार्केट इतना ज़्यादा क्रैश हुआ पिछले दो दिनों से इसराइल और ईरान की पॉलिटिकल टेंशन की वजह से। तो अब वहाँ से जब मार्केट रिकवर कर रहा है तो वहाँ से जो रिकवरी होगी वो उस लेवल से काउंट होगा कि परसेंटेज कितना ग्रो कर रहा है। हो सकता है वो अपने पुराने प्राइस पर ना शो कर रहा हो आपको, लेकिन उसमें ग्रोथ दिख रही है। और टन कॉइन में एक अचीवमेंट है कि टन कॉइन ने डॉग कॉइन को स्वैप कर दिया है, नंबर एट पे आ गया है मार्केट कैप के डेटा के हिसाब से। और सबसे बड़ी जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि इतना क्रैश होने के बावजूद भी टन कॉइन वापस से सेवन डॉलर को टच करने जा रहा है और 18% का ग्रोथ है ऑलमोस्ट 24 आवर्स में। और देखिए जब मार्केट क्रैश हुआ था तो मोस्ट ऑफ जो टोकन्स थे वो 20 टू 25% क्रैश हुए थे और उसमें टन कॉइन जो है ऑलरेडी 20% रिकवर कर चुका है, 20% की ग्रोथ शो कर रहा है, तो ऑलमोस्ट सेवन डॉलर पर पहुंच चुका है। डॉग कॉइन जो है 7% की ग्रोथ शो कर रहा है पिछले 24 आवर्स में और कार्डानो 3.94%। shibainu में हल्की सी ग्रोथ है फाइव पॉइंट थ्री जीरो परसेंट की। बीसीएच ने अच्छा ग्रोथ किया है 14% का। तो मार्केट में जो है तेजी से टोकन जो है अपने प्राइस के वापस आ रहे हैं। प्रीवियस जो उनका प्राइस था क्रैश के पहले उस पर तेजी से रिकवरी हो रही है और जल्द ही आपको देखने के लिए मिलेगा कि हाल्विंग के आसपास हो सकता है कि बिटकॉइन अपने फिर से जो प्रीवियसली एटीएच अभी जनरेट किया था बिटकॉइन ने उसको ब्रेक कर सकता है। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं मार्केट के जो टॉप गेनर्स हैं और लूजर्स की लिस्ट में कौन-कौन से टोकन हैं जो करेंटली ट्रेड कर रहे हैं। तो सबसे पहले नंबर वन है बिगेस्ट गेनर्स में नियो 30% का ग्रोथ शो कर रहा है, पेंडल में 25%, डॉग वाई फैट में 24 परसेंट का, वर्म होल 22, वोंडो 21 और आकाश नेटवर्क का टोकन जो एकेटी है 21 परसेंट का ग्रोथ है। Ton coin 19 percent, render 18, singularity net यानी कि ए जी आई एक्स 18.25 परसेंट, ये एक्चुअली ओ एक्स नेटवर्क का टोकन है। और नंबर टेन पे है एयरव्यू 27.77 डॉलर पे करेंटली ट्रेड कर रहा है और 17 परसेंट की ग्रोथ शो कर रहा है। बिगेस्ट लूजर्स में कुछ शो नहीं कर रहा है, जस्ट बिकॉज कि मार्केट पूरी तरह से जब पूरा क्रैश हुआ तो वहां से जब रिकवरी चालू हुई तो ऑलमोस्ट हर टोकन में थोड़ा बहुत ग्रोथ शो कर रही है। इसके लिए यहाँ पे बिगेस्ट लूजर्स की लिस्ट में करंटली कुछ अवेलेबल नहीं है। और ट्रेंडिंग में है बिटकॉइन नंबर वन पे है, hash A I, cat in a dogs world, hooked protocol, Pepe, Solana, Ethereum, वोक्सिस, एओ, फेच डॉट ए आई, ये जो है टॉप टेन ट्रेंडिंग टोकन है कॉइन मार्केट कैप पे। और रिसेंटली कुछ नए एडेड टोकन हुए हैं जिसमें है मियो कॉइन ट्वेल्व आवर्स के पहले लिस्ट हुआ है ये अलग अलग डेस्क प्लेटफॉर्म पर, एजियो स्टैंगम ये भी लिस्ट हुआ है, कैट ए आई लिस्ट हुआ है। तो ये और उसके पहले के जो टोकन्स हैं वो मोस्टली दो तीन दिन पहले के लिस्ट हुए हैं सारे मार्केट में। तो डेली बेसिस पर नए नए टोकन लिस्ट होते रहते हैं क्रिप्टो मार्केट में। लेकिन इसमें मेरा आपको एक सुझाव बहुत ज़रूरी है कि आप किसी भी क्रिप्टो टोकन मार्केट में लिस्ट होता है या कहीं भी सोशल प्लेटफॉर्म पर आप किसी भी क्रिप्टो टोकन को देखते हैं कि लिस्टिंग होने वाली है, आप इसको परचेस कर लीजिए, प्री सेल है, बाय कर लीजिए, तो दोस्तों एक बहुत बड़ा स्कैम भी हो सकता है। आप उनके लिंक पर क्लिक करके वहां पे फंस भी सकते हैं, आपका वॉलेट या आपका अकाउंट हैक भी हो सकता है। तो इस चीज़ से आपको सतर्क और सावधान रहना, हमेशा भी किसी भी अनऑथोराइज लिंक को क्लिक नहीं करना है। और जो सबसे बड़ी दूसरी चीज़ है, जो नए टोकन मार्केट में आते हैं, आपको हमेशा फॉलो करना है कि उनका बैकग्राउंड क्या है, वो कौन, उनके जो डेवलपर्स कौन लोग हैं, वो ऑलरेडी कौन से प्रोजेक्ट पे काम कर चुके हैं, उनका आने का फ्यूचर रोड मैप क्या है, बहुत सारी चीज़ें उसमें जानकारी लेनी रहती है। उसके बाद ही आप किसी भी टोकन के प्रीसेल में पार्टिसिपेट करें। अदरवाइज क्या होता है, बहुत सारे लोग सिर्फ देखते हैं टोकन नया लिस्ट हो रहा है, वो लालच में उसमें पार्टिसिपेट करते हैं उनके प्रीसेल में, और उसके बाद वो टोकन कभी लॉन्च नहीं होता है। क्योंकि मेरे अपने साथ भी ऐसा एक्सपीरियंस पास्ट में हो चुका है, शायद बहुत टाइम पहले मैं भी ऐसी सारी चीज़ें करता था, लेकिन फिर धीरे धीरे ये जो है चीज़ें बदली, मार्केट की समझ आई, फिर उन सब चीज़ों से दूर रहने लगे हम लोग। तो आप लोग इन सब चीज़ों को ध्यान रखिए, मार्केट में आप नए हैं तो कभी भी किसी भी प्रीसेल में आंख बंद करके आपको एंटर नहीं करना है। आपको हमेशा क्रिप्टो में आप हैं तो आपको हमेशा रिसर्च करनी है हर एक टॉपिक के ऊपर। किसी भी टोकन में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो उसकी आपकी पूरी जानकारी इकट्ठा करनी है, और किसी भी अनऑथोराइज लिंक पे या अनऑथोराइज हैंडल से आपको कुछ भी कनेक्शन नहीं करना है विदाउट any inquiry. तो इस चीज़ को आप लोग को ध्यान रखना है। आप लोग स्कैम से बचना चाहते हैं मार्केट में, उसके अलावा हैकिंग से बचना चाहते हैं, तो आपको डेली बाय डेली चीज़ों को सीखना पड़ेगा। उसको सीखते सीखने के साथ में आप मार्केट में बने रहेंगे तो आप अपने आप को सेव कर पाएंगे। चलिए चलते हैं आगे, अब कुछ क्रिप्टो न्यूज के बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो है ethereum next upgrade Pectra could improve wallet UX and increase staking limit. दोस्तों अभी हाल ही में ethereum पे एक अपग्रेड आया था और अभी ethereum पे एक और अपग्रेड आने वाला है जो कि पेक्ट्रा करके अपग्रेड है और ये उसकी यूएक्स वॉलेट की को और प्लस उसकी जो है स्टेकिंग लिमिट है उसको जो है इंक्रीज कर देगा और वॉलेट की जो है उसको इम्प्रूव करेगा। ये वॉलेट क्वालिटी को, वहाँ पे ट्रांजैक्शन को, सारी चीज़ों को इम्प्रूव करेगा। अभी हाल ही में एक आपको पता है कि अभी कुछ दिन पहले ही ऑलमोस्ट फिफ्टीन ट्वेंटी डेज पहले ही एक अपडेट ऑलरेडी आया था वहाँ पे, और अभी एक और अपग्रेड आ रहा है, तो ये ethereum को और स्ट्रॉन्ग करेगा मार्केट में। उसके अलावा दूसरी न्यूज है China's yuan overtakes United States dollar in global market. दोस्तों चाइना यू चाइनीज युआन और अमेरिकन यूएस डॉलर में काफ़ी टाइम से एक दूसरे के साथ में एक संघर्ष चल रहा है कि मार्केट को लीड करने का कि कौन ग्लोबल लीडर बन सकता है। तो अब तक ग्लोबल यूएस डॉलर जो है ग्लोबल लीडर था इतने सालों से, लेकिन अब फिलहाल ऐसा सिनेरियो डेवलप हुआ है कि डॉलर को चाइनीज युआन ने ओवरटेक कर लिया है in terms of uses market में। अब पहले 35% तक जो फॉरेन फॉरेन मार्केट था उसमें 35% तक डॉलर का यूज होता था, लेकिन अभी करेंटली हो गया है कि युआन का जो यूजेस है वो 42% तक पहुंच गया है। तो युआन और डॉलर में एक अच्छा खासा गैप बन गया है और युआन ने डॉलर को सरपास कर दिया है। और ये चीज़ें बता रही हैं कि अमेरिकन यूएस डॉलर का डाउनफॉल या फिर यूं कह, कह सकते हैं कि चाइनीज़ युआन में जो ग्रोथ हो रही है, चाइनीज़ इकोनॉमी में जो ग्रोथ हो रही है, उसका का सबसे बड़ा रीज़न ये है कि युआन की वैल्यू जो है डे बाय डे बढ़ती चली जा रही है और इसने टर्म्स ऑफ यूजेस में इसने ऑलरेडी यूएस डॉलर को सरपास कर दिया है। उसके अलावा यूनिस्वैप की एक बड़ी न्यूज है, Uniswap hike transaction fees to fund legal defence against SEC. आपको मैंने थोड़े दिन पहले बताया था यूनिसेक के ऊपर यूएस में लॉसूट फाइल हुआ है, तो यूनिस्वैप जो है उसके ऊपर कंटिन्यूसली फाइट कर रहा है वहाँ के एजेंसीज के साथ में अपने डिफेंस में। तो अब उनको डिफेंस में काफ़ी सारे फंड की ज़रूरत है, तो इन्होंने क्या कहा है कि हम जो ये फंड जनरेट करेंगे ये अपने प्लेटफॉर्म पर होने वाली ट्रेडिंग से जनरेट, ट्रेडिंग फीस से जनरेट करेंगे। तो इन्होंने इसके लिए अपने प्लेटफॉर्म पर ट्रेडिंग फीस को इंक्रीज कर दिया है। अगर आप यूनिस्वैप के यूजर हैं, यूनिस्वैप पे ट्रेडिंग करते हैं तो आपको यहाँ पे ज़्यादा गैस फी पेयर कर, बेयर करनी पड़ेगी, क्योंकि ये जो गैस फीस है वो 0.15% से 0.25% हो गई है फॉर सर्टेन ट्रांजेक्शन, और जिसकी वजह से ये यहाँ से रेवेन्यू जनरेट करेंगे और इसका इस्तेमाल करेंगे अमेरिकन एजेंसी के खिलाफ फाइट करने के लिए, अपने केस को स्ट्रांग बनाने के लिए उस फंड का जो इस्तेमाल करने वाले हैं। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन थी यूनिस्वैप की तरफ से। और वीडियो के लास्ट में चलते चलते थोड़ा सा mmit के ऊपर बात कर लेते हैं। mmit का वॉल्यूम तो ऑलमोस्ट 50% बढ़ा है, लेकिन उसका प्राइस जो है कंटिन्यूसली डाउनफॉल होते जा रहा है। यूँ कहें कि मार्केट ने रिकवर किया, क्रैश के बाद मार्केट ने रिकवर किया, लेकिन mmit में वो रिकवरी अभी नहीं शो कर रहा है फिलहाल के लिए। mmit थोड़ा सा नीचे की तरफ जा रहा है, शायद ये स्टेकिंग के बाद जो वहाँ से रेवेन्यू जनरेट होता है उसका सेलिंग प्रेशर है, जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है कि ये मार्केट प्राइस जो है mmit का जो है वो पीछे की तरफ चलता जा रहा है, कंटिन्यूसली डाउन हो रहा है। क्योंकि मार्केट जब क्रैश हुआ तो सारे टोकन एक साथ क्रैश हुए, लेकिन ऑलमोस्ट उसमें 95 टू 99% टोकन ने रिकवर कर लिया। mmit इकलौता ऐसा टोकन है जो फिलहाल रिकवर नहीं कर पाया है। इवन क्रैशिंग के बाद जो प्राइस था ये वहां से भी थोड़ा नीचे आ गया है। तो शायद लोगों का, लोगों ने पैनिक सेल किया mmit को, जिन लोगों ने भी क्लेम किया था पैनिक सेल की वजह से शायद उसके प्राइस में अच्छा खासा ड्रॉप देखने के लिए मिल रहा है। तो उम्मीद करते हैं आने वाले टाइम में ये मार्केट के साथ में कैचअप करेगा और अपनी ग्रोथ शो कर पाएगा। तो दोस्तों आज की इन्फॉर्म आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। कल फिर मिलेंगे कुछ और इन्फॉर्मेशन के साथ में, कुछ और क्रिप्टो न्यूज़ के साथ में। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।